वेलकम टू वेब सोसल यूटूब चैनल तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले इंस्टागराम इस्टोरी पर स्क्रेन रिकॉर्डिंग वीडियो कैसे लगाओगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और शुरू करने पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं वीडिय अवेलेबल नहीं होता है तो आपको यहाँ पर स्क्रेन रिकॉर्डिंग का एक एप मिलेंगे तो वान करना है तो यहाँ पर मैं नहीं करना है और मैंने आपन कर लिया है तो गाइस यहां पर मैं इसे एड आता है इसे एड को में skip कर देता हूं और यह इस तरीके सा option आता है तो मैं अपने home page पर जाता हूं और जैसे गाइस मैं Instagram पर जाता हूं और आप जिसको को भी record करना चाहते हो अपने profile को या अपने application को या कोई video को record करना चाहते हो तो यहां पर आपको Instagram पर आना है तो गाइस अपने Instagram पर आना है और Instagram पर आने के बाद जैसे गाइस बहुत से लोगों को अपने प्रोफाइल को यहां पर रिकोर्ड करना होता है तो यहां पर मैं प्रोफाइल पर जाता हूँ और यह प्रोफाइल के सारे वीडियोज हैं और सारे फोटोज हैं तो सभी को लोग इस तरीके से रिकोर्ड करके कि अपने स्टोरी पे लगाते हैं अपने followers को तो सब्सक्राइब करता हूं और सभी audience को दिख जाएंगे मेरे कितने followers हैं तो मेरे followers से बहुत ही काम है guys तो इसके लिए आप हमें follow कर सकते हो so यहाँ पर जैसे यह मेरा record हो चुका है अब मैं corner of site पे click करता हूँ और इसे मैं video को cut कर देता हूँ so यह मेरा video जो create होके आद चुका है और यह एड आता है एड को मैं skip करता हूँ इसके परने के बाद यह video मेरा आचुका है so अब मैं जाता हूँ अपने instagram पे instagram एकाउन पे जाने के बाद अब पलस के option पे click करता हूँ so guys यहाँ पर मैं video ले लेता हूँ और यह video है मेरा और इसे मैंने ले लिया है तो इसे लेने के बाद आप देख सकते हो यह मेरा video बनके तयार हो चुका है अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा arrow के निशान पे click करता हूँ और यह मेरा story में यह आचुका है और यह मेरा video बनके तयार हो चुका है अब मैं आपको यहाँ से direct share करके दिखाता हूँ तो next पे मैं click करता हूँ कोई भी song लगाना है तो song लगाओ और यहाँ पर आपको caption में कुछ लिखना है तो लिख सकते हो यहाँ पर आप direct share कर दो और आपका जो story में यह लग जाएंगे screen recording video तो यहाँ पर मैं जैसे share कर देता हूँ share करने के बाद यह मेरा story upload हो रहा है इस तरीके से आप story पे screen recording video को upload कर सकते हो so reels पे भी upload कर सकते हो so guys यह video आपको कैसा लगा आप हमें comment करके ज़रू बताना और इसी तरीके के videos के लिए चैनल पर नए हो तो subscribe कर ले और bell notification को on कर ले और all पर select करके अपने दोस्तों के साथ इस video को ज़्यादा ज़्यादा share करें और इस तरीके से आप screen recording video को अपने story पे लगा सकते हो चलिए अभी तक के लिए इतना है bye bye take care love you all